Hello friends, welcome to Learnex. यहाँ पर आप सीखते हैं English through hindi. पर मेरे हाथ में ये दो दो चीज़ें क्या है? क्या आप बता सकते हैं कि हम इनको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? अरे हाँ, मुझे भी पता है, इसको फ़ोन और इसको माउस बोलते हैं, बट कलेक्टिवली मतलब साथ में हम इन्हें इंग्लिश में Gadgets बोलते हैं। Gadgets मतलब वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जिनके बिना आप रह नहीं सकते। आपका फ़ोन, आपका आईपैड, आपका नोटपैड, आपका डेस्कटॉप, आपका mouse and all the other devices जिनको आप रोज़ यूज़ करते हैं और जो कि इलेक्ट्रॉनिकली चलते हैं। जी हाँ, तो आज के इस लेसन में आप मेरे साथ सीखेंगे Gadgets के बारे में इंग्लिश में बात करना। तो मेक श्योर ये पूरा लेसन आप देखें और सीखें कि कैसे आप Gadgets के बारे में इंग्लिश में बात करेंगे। ओके सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं कुछ ऐसे वर्ब्स के साथ जिनको हम लाइट के लिए यूज़ करते हैं। जी, हमारे रूम्स में, हमारे फ़ोन्स में अलग अलग तरह की लाइट्स होती हैं, यहाँ तक कि हमारी कार में भी होती हैं हेडलाइट्स। तो आइए जानते हैं कि अगर हमें किसी भी गैजेट की लाइट के बारे में बात करना है, उसको बढ़ाने के लिए या उसको कम करने के लिए, तो हम कैसे बोलेंगे। तो सबसे पहला है टर्न ऑन या टर्न ऑफ, मतलब लाइट को जलाना या उसको ऑफ करना। टर्न ऑन का मतलब होता है लाइट जलाना और टर्न ऑफ का मतलब होता है लाइट ऑफ करना। तो अगर आपको किसी को अपने हेडलाइट्स के बारे में बोलना है, गाड़ी की हेडलाइट्स के बारे में बोलना है, तो आप टर्न ऑन या टर्न ऑफ बोलेंगे, ना कि स्विच ऑन या स्विच ऑफ। तो आप कहेंगे can you turn on the headlights of the car और can you turn off the headlights of the car. Alright, आइए अब अगला पेयर देखते हैं, वो है स्विच ऑन या स्विच ऑफ। तो स्विच ऑन या स्विच ऑफ हम तब यूज़ करते हैं जब हम किसी ऐसे डिवाइस के बारे में बात कर रहे हैं जो कि एक बटन से चलता है। जी, तो अगर आपके रूम की जो लाइट्स हैं जो किसी बटन से चलती हैं, उनके लिए आप बोलेंगे स्विच ऑन या स्विच ऑफ, क्योंकि वह किसी बटन से चलती हैं। जी, तो जो भी लाइट बटन से ऑन हो उसके लिए आप स्विच ऑन या स्विच ऑफ बोलेंगे। अगला है डिम या ब्राइटन। जी, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इसके लिए मुझे मेरा फ़ोन निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले मैं इस फ़ोन को अनलॉक करूँगी और इसके बाद मैं फ़ोन की सेटिंग्स में जाऊंगी। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक वाइट कलर की लाइन है जिसको हम बार कहते हैं। यहाँ पर ऑटो लिखा है। तो अगर आप चाहते हैं कि फ़ोन अपनी लाइट को खुद कंट्रोल करे तो आप ऑटोमेटिक पे रखेंगे, पर अगर आप इसे खुद कंट्रोल करना चाहते हैं तो इस सर्कल को या तो आप पीछे करेंगे या आगे करेंगे। अगर आप इस सर्कल को पीछे करते हैं तो आप फ़ोन की लाइट को डिम कर रहे हैं, मतलब कि कम कर रहे हैं। पर अगर आप इसकी लाइट को बढ़ाना चाहते हैं तो आप इस सर्कल को मैक्सिमम, मतलब बिल्कुल लास्ट तक ले जाएंगे तो फ़ोन की लाइट बढ़ जाएगी, जिसको हम कहते हैं ब्राइटन, फ़ोन की लाइट बढ़ाना। तो अगली बारी जब आप किसी को कहना चाहते हैं कि फ़ोन की लाइट बढ़ा दो या कम कर दो तो आप कहेंगे प्लीज़ डिम the light और please brighten the phone's brightness और लाइट। फ़ोन की लाइट को हम बहुत बारी ब्राइटनेस भी बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट पेयर है हमारे पास टर्न अप या टर्न डाउन। अब अगर आप किसी रूम में बैठे हैं और आप वहाँ पर कोई किताब पढ़ रहे हैं और आपको लगता है कि कमरे में लाइट्स बहुत कम हैं, आप चाहते हैं कि ओवरऑल कमरे की लाइट को बढ़ा दिया जाए, तो आप कहेंगे can you please turn up the lights, I can't read. क्या आप प्लीज़ लाइट्स बढ़ा देंगे, मैं पढ़ नहीं पा रही हूँ। सो टर्न अप का मतलब होता है बढ़ाना और टर्न डाउन का कम करना। इसके साथ हमने लाइट्स के बारे में बात किया कि हम कैसे Gadgets की लाइट के बारे में बात करेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं म्यूज़िक के बारे में या कोई वीडियोस के बारे में। तो जैसे कि आप अभी एक वीडियो देख रहे हैं, ऐसे ही मैं भी आपको एक वीडियो दिखाने वाली हूँ। तो हो सकता है कि आपने मेरी ये वीडियो ऑलरेडी देखी हो जो कि डेली रूटीन के बारे में है Learnex पर। तो यहाँ पर अगर आपको वीडियो को प्ले करना है तो आप ये ट्रायंगल को प्रेस करेंगे, ऐसे टच करेंगे तो वीडियो प्ले होगी। पर अगर आपको इसे स्टॉप करना है तो आप इसको फिर से प्रेस कर देंगे।
Hi everyone. आज
तो वीडियो को स्टार्ट या स्टॉप आप उस ट्रायंगल से करेंगे जो आप स्क्रीन पर देखेंगे। ओके, और किसी भी वीडियो या म्यूज़िक को स्टार्ट करने को हम कहते हैं प्ले और स्टॉप करने को हम कहते हैं पॉज। तो आप कह सकते हैं can you please play Michelle's new video और can you please pause the video, I want to see the first part again. क्या तुम वीडियो रोक सकते हो? मैं फर्स्ट पार्ट फिर से देखना चाहती हूँ। तो इस तरीके से आप वीडियो के बारे में बात कर सकते हैं। अब अगर आपको लगता है कि वीडियो की जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा है तो आप क्या करेंगे? आप वीडियो की वॉल्यूम को अपने हिसाब से ठीक करेंगे ना जी। तो वॉल्यूम को ठीक करने को हम कहते हैं एडजस्ट। वॉल्यूम को ठीक करना। तो वॉल्यूम को आप कहाँ से एडजस्ट करते हैं? जी, वॉल्यूम को एडजस्ट करने के लिए फ़ोन के साइड्स में दो बटन्स होते हैं, ये ऊपर वाला और ये नीचे वाला। ये जो ऊपर वाला बटन है इससे आप वीडियो की वॉल्यूम को इंक्रीज़ करेंगे, मतलब बढ़ाएंगे। और ये जो नीचे वाला बटन है इससे आप वीडियो की वॉल्यूम को डिक्रीज़ करेंगे, मतलब घटाएंगे। तो इस तरीके से आप वॉल्यूम के बारे में बात कर सकते हैं इंक्रीज़ या डिक्रीज़ यूज़ करके। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कुछ वर्ड्स जो आप अपने कंप्यूटर के लिए या आप अपने लैपटॉप के लिए यूज़ कर पाएंगे। तो पहला है बूट अप। बूट अप का मतलब होता है रीस्टार्ट करना, यानी फिर से स्टार्ट करना। अगर आप इसको सेंटेंस में बोलना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं चलो कंप्यूटर स्टार्ट करो और काम पे लग जाओ। Come on, boot up the computer and get to work. अब बूट अप का उल्टा होता है शट डाउन। शट डाउन का मतलब होता है ऑफ करना या बंद करना। अगला पैर है ओपन या क्लोज। अब हम या तो दरवाज़ा ओपन कर सकते हैं या फिर कोई विंडो को क्लोज कर सकते हैं, पर इसका रिलेशन कंप्यूटर से क्या है? जी, क्या आप जानते हैं कंप्यूटर में भी एक विंडो होती है? जी हाँ, जब आप MS Word यानी वर्ड फाइल के आइकन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक विंडो खुल जाती है, which means एक पेज खुल जाता है जिसमें आप अपनी वर्ड फाइल बना सकते हैं। उसको आप खोलते हैं तो आप उसे ओपन करते हैं और क्लोज करते हैं तो बंद करते हैं।
अब ऐसे किसी फाइल को या प्रोग्राम को खोलने के लिए हम लॉन्च वर्ड भी कह सकते हैं। So you can say that please launch the new program in your computer. अपने कंप्यूटर में नए प्रोग्राम को लॉन्च कर दो, यानी उसे स्टार्ट कर दो, उसे खोल दो। और अगला वर्ड है एग्जिट। तो अगर आपने अपनी स्क्रीन पे MS word खोला है और आप उसको क्लोज़ करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे? आप स्क्रीन के एंड में एक क्रॉस का साइन होता है जो कि ऐसा दिखता है और रेड कलर का होता है। जब आप उस पर क्लिक करेंगे you can exit the program. Exit का मतलब आप वहाँ से बाहर आ सकते हैं। एग्जिट का मतलब है बाहर आना और लॉन्च का मतलब है स्टार्ट करना। और अगला पेयर ऑफ वर्ड्स है हमारे पास क्लिक या डबल क्लिक। जब भी कभी आप अपने कंप्यूटर को यूज़ करते हैं और किसी भी आइकन पे क्लिक करते हैं तो इसका मतलब है आप उसे खोलते हैं। इसको प्रेस करने को कहते हैं क्लिक करना। पर अगर आप इसे दो बारी प्रेस करें तो आप इसे कहेंगे डबल क्लिक। जी हाँ, तो अगर आपको कोई विंडो खोलनी है आप कहेंगे please open the window by clicking on the icon, या फिर double click on the screen to see the data. Data देखने के लिए स्क्रीन पर डबल क्लिक कीजिए। और इसके साथ अब मैं आपको आज का फाइनल टिप बताने वाली हूँ, जिसमें कि मैं आपको बताऊंगी कि टैप और डबल टैप का मतलब क्या होता है। तो ज़्यादातर फ़ोन्स में आप क्लिक करते हैं, सॉरी ज़्यादातर कंप्यूटर्स में आप क्लिक करते हैं, पर फ़ोन्स में आप टैप या डबल टैप करते हैं। इसका बेस्ट एग्जाम्पल होगा आपको ऐप दिखाना। जी, जैसे कि आप जानते हैं कि let's talk ने न्यू ऐप लॉन्च किया है, तो आप उस पर टच कर सकते हैं। जी, उस पर टच करने को फ़ोन में कहते हैं टैप करना। तो अगर आपको let's talk की ऐप खोलनी है so you have to tap the icon, मतलब टच the icon. उसके बाद ऐसी एक स्क्रीन अपीयर होगी, इसको कहते हैं टू टैप। और अगर आपको कोई वीडियो को देखना है तो आप उसको डबल टैप भी कर सकते हैं। डबल टैप का मतलब होता है दो बारी टैप करना। तो फ़ोन्स में आप क्लिक करेंगे और कंप्यूटर्स में आप डबल क्लिक। तो अगर आपको कंप्यूटर्स के बारे में या माउस के बारे में बात करनी है आप क्लिक बोलेंगे, और अगर आपको फ़ोन या ऐप के बारे में बोलना है आप टैप या डबल टैप करेंगे।
तो thank you so much friends आज मेरे साथ ये लेसन देखने के लिए, जहां हमने सीखी हैं कुछ सिंपल वर्ब्स जो कि हम यूज़ कर सकते हैं अपने डेली लाइफ के Gadgets जैसे कि कार्स, हमारे फ़ोन्स, हमारे कंप्यूटर्स के बारे में बात करने के लिए। I hope ये आपके लिए यूज़फुल रहा हो और आप वापस आएंगे मेरे साथ और लेसन्स देखने के लिए। तब तक अपना ख्याल रखिए। See you very soon. Bye bye.